नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। सो फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान ना महिलाएँ अपनी हर एक चीज़ का ध्यान रखती हैं, बहुत ज़्यादा ध्यान रखती हैं, खास तौर से खाने पीने का, कि उनसे कोई गलती ना हो जाए। और बहुत सारी महिलाएं ना प्रेगनेंसी के दौरान केला और दूध का सेवन करती हैं और बहुत सारी महिलाएं सोचती हैं कि क्या हमें साथ में केला और दूध खाना चाहिए या फिर नहीं खाना चाहिए, और अगर केला और दूध साथ में खाते हैं तो उससे फ़ायदा क्या मिलता है। तो आज मैं आपको इसी बारे में बताऊँगी। देखो, केला के अपने फ़ायदे होते हैं, दूध का अपना फ़ायदा होता है, लेकिन जब आप साथ में केला और दूध का सेवन करते हैं तो इससे क्या फ़ायदा मिलता है। वैसे तो देखो, बहुत सारे लोग ना सेक बना के ले लेते हैं, बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि दूध पीते हैं, केला खाते हैं, इस तरीके से भी करते हैं, या फिर दूध में ही केला काट के डाल देते हैं फिर खा लेते हैं। तो जैसे भी आपको पसंद है आप वैसे ही केला और दूध का सेवन करें। और गर्मी के मौसम में तो हमें ठंडा ठंडा सेक बहुत पसंद आता है, तो बहुत सारे लोग केला का मतलब banana शेक भी बना के पीते हैं, तो वो भी बहुत अच्छा रहता है। लेकिन क्या आपको पीना चाहिए या फिर नहीं पीना चाहिए और फ़ायदा क्या क्या है, तो देखो बिल्कुल पी सकते हैं आप, कैसे भी खाओ कैसे भी पियो, लेकिन आप प्रेगनेंसी में आ, कोशिश करेंगे केला और दूध साथ में ज़रूर लीजिए। क्यों लीजिए? क्योंकि इससे आपको बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं। देखो, ऐसा माना जाता है कि अगर आप प्रेगनेंसी के थर्ड ट्राइमेस्टर में डिलीवरी से पहले अगर केला और दूध का सेवन करते हैं, अच्छी मात्रा में करते हैं, तो इससे आपको ना काफ़ी ज़्यादा ताकत मिल जाती है और आपकी कमजोरी दूर हो जाती है, जो कि डिलीवरी के बाद मोस्टली आपको होती है। और इसके अलावा बच्चा भी हष्ट-पुष्ट होता है, यानी कि बच्चे के वजन को बढ़ाने के लिए आप प्रेगनेंसी में केला और दूध का सेवन एक साथ कर सकती हैं। और ऐसा भी होता है कि डिलीवरी के लिए ना आपको काफ़ी ज़्यादा एनर्जी चाहिए होती है। प्रेगनेंसी में महिलाएं वैसे ही काफ़ी ज़्यादा ना कमज़ोर महसूस करती हैं और डिलीवरी के दौरान आपको काफ़ी ज़्यादा ताकत चाहिए, तो काफ़ी ज़्यादा एनर्जी के लिए भी आप केला और दूध का सेवन कर सकते हैं। इससे आपको काफ़ी ज़्यादा शक्ति मिलेगी, काफ़ी ज़्यादा आप ताकतवर महसूस करेंगी, तो डिलीवरी के दौरान भी आपको मदद मिल जाएगी। बाकी देखो जी, केला और दूध साथ में खाने से क्या होता है कि इससे आपको फोलिक एसिड अच्छी मात्रा में मिल जाती है, जो कि बच्चे के लिए बहुत अच्छा होता है, बच्चे के दिमागी विकास के लिए अच्छा होता है। साथ ही साथ बच्चे को तंत्रिका तंत्र से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं होती है। और डिलीवरी के दौरान जो बच्चे के शरीर में पोषक तत्वों की कमी हो जाती है, उसकी पूर्ति के लिए भी आप केला और दूध साथ में खा सकते हैं, ताकि डिलीवरी के दौरान जो बच्चे के शरीर में पोषक तत्वों की कमी हो गई है या फिर हो सकती है, उसमें सुधार रहे या फिर बच्चे का जो पोषक तत्व है ना वो सही लेवल पे रहे। इसके अलावा देखो जी क्या होता है कि प्रेगनेंसी के दौरान बहुत से महिलाओं को पेट में दर्द की प्रॉब्लम होती है। क्यों होती है? क्योंकि उनका पाचन तंत्र अच्छे से काम करता नहीं है, पाचन तंत्र खराब हो जाती है प्रेगनेंसी के दौरान। तो पाचन तंत्र को अच्छा करने के लिए, कब्ज की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए आप केला और दूध साथ में खा सकती हैं। इससे आपका पेट अच्छा रहता है, पाचन तंत्र बढ़िया रहता है और आपको पेट दर्द से संबंधित प्रॉब्लम नहीं होती है अगर आपके पाचन तंत्र की वजह से हो रही है तो। क्योंकि देखो प्रेगनेंसी में पेट दर्द के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, लेकिन अगर नॉर्मल कारण से हो रहा है तो वो ठीक हो जाएगा, लेकिन अगर किसी खास कारण की वजह से हो रहा है तो आपको ऐसे में डॉक्टर से मिलना चाहिए, ठीक। इसके अलावा ना केला में बहुत ही अच्छी मात्रा में आपको पोटेशियम मिल जाती है। पोटेशियम का क्या काम होता है, यह आपके शरीर को बहुत सारे फायदे देता है, जिससे कि आपको पैरों में जो ऐंठन की प्रॉब्लम होती है ना वो ख़त्म हो जाती है। बहुत सा महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान पैरों में ऐंठन की प्रॉब्लम रहती है, तो उससे राहत पाने के लिए भी आप केले का सेवन कर सकती हैं। इसके अलावा प्रेगनेंसी के दौरान आपको और भी बहुत सारी परेशानियाँ होती हैं, जगह जगह शरीर में दर्द होता है, तो उससे बचने के लिए भी आप दूध और केले का सेवन कर सकती हैं। इसके अलावा क्या होता है कि नॉर्मल डिलीवरी के लिए लेबर पेन लाने के लिए ना आपके शरीर में पोटेशियम का होना ज़रूरी है। कई बार पोटेशियम की कमी की वजह से भी आपको ठीक से लेबर पेन नहीं आता है और ऐसे में आपकी फिर नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो पाती है। तो इस वजह से भी आप केले का सेवन कर सकती हैं ताकि आपको पोटेशियम मिले और पोटेशियम की वजह से अगर आपको लेबर पेन नहीं आने वाला है तो उसकी दिक्कत ना रहे। इसके बाद देखिए, प्रेगनेंसी के दौरान बहुत सा महिलाओं को शारीरिक परेशानी की वजह से नींद ना आने की प्रॉब्लम हो जाती है, अनिद्रा की प्रॉब्लम हो जाती है। तो केला और दूध खाने से क्या होता है कि आपको नींद भी अच्छी आती है, क्योंकि इनमें कुछ ऐसा तत्व होता है जो कि आपके माइंड को शांत करके आपके नींद को अच्छा कर देती है। तो इस वजह से भी आप केला और दूध खा सकती हैं। इसके अलावा प्रेगनेंसी के दौरान बहुत सा महिलाओं का बीपी ठीक नहीं रहता, किसी का हाई होता है, किसी का लो होता है, यानी कि ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम हो जाती है। तो आप अगर बीपी से परेशान हैं, बीपी की प्रॉब्लम है आपको, तो केला खाने से आपका बीपी भी कंट्रोल में रहता है, यानी कि आपको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है तो उससे भी राहत पाने के लिए आप केले का सेवन कर सकती हैं। केला मतलब कि केला और दूध का सेवन कर सकती हैं। बाकी देखिए, आपको ना दूध से प्रोटीन अच्छी मात्रा में मिल जाती है, कैल्शियम मिल जाती है, जिससे कि आपके बच्चे के हड्डी का विकास अच्छे से होता है और आपके बच्चे के मसल्स का विकास अच्छे से होता है, बच्चे का वजन सही रहता है। और हाँ देखो, दूध और केला खाने से एक फ़ायदा ये भी मिलता है कि इसमें ना आपको विटामिन बी सिक्स मिल जाती है, जो कि बच्चे के केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के विकास में आपकी हेल्प कर देते हैं। तो इस वजह से भी आप केला और दूध एक साथ खा सकते हैं। अब बात अगर आपकी करें तो बहुत सा महिलाओं को ना प्रेगनेंसी के दौरान मूड स्विंग की प्रॉब्लम हो जाती है, कई बार चिड़चिड़ाहट रहती है, गुस्सा रहता है, कई बार वो अपने आप ही दुखी रहती हैं, परेशान रहती हैं, डिप्रेस रहती हैं। तो ऐसे में भी आपको केला खाना चाहिए, क्योंकि केले में ऐसे तत्व होते हैं जो कि आपके मूड को अच्छा कर देते हैं, आपके बॉडी में हैप्पी हार्मोन्स को रिलीज करते हैं, जिससे कि आपका माइंड अच्छा होता है, मूड अच्छा होता है और आप हैप्पी हैप्पी रहती हैं। तो आप इस वजह से भी केला और दूध साथ में खा सकते हैं। तो ये हो गए फ़ायदे, और इसके अलावा बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं, लेकिन मैंने आपको कुछ फ़ायदे बता दिए हैं। तो आपको रोज़ाना रोज़ाना खा सके तो अच्छी बात है, नहीं तो कम से कम वीक में दो बार तीन बार जितना आपका मन करे केला और दूध साथ में खा सकते हैं। अलग अलग भी खा सकते हैं, तब भी आपको फ़ायदा मिलेगा। अब आप यह सोच रहे होंगे कि आपको रोज़ाना कितना केला लेना है, कितना दूध लेना है, किस टाइम लेना है, तो आपको यह ब्रेकफास्ट के टाइम लेना है, मॉर्निंग के टाइम लेना है, बिल्कुल सुबह उठ के नहीं लेना, लेकिन नौ दस बजे तक आप ले सकते हैं। तो दो केला ले सकते हैं और आप एक गिलास दूध ले सकती हैं। आप चाहें तो उसका सेक वगैरह बना के ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा ठंडा आपको नहीं लेना। मैं आपको बार बार कहती हूँ ज़्यादा ठंडी चीज़ें मत लीजिए, कई बार नुकसान नहीं करता लेकिन कई बार नुकसान आपको कर सकती है। तो इसीलिए ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए आपका सेक वगैरह, और नॉर्मल होना चाहिए, हल्का ठंडा होना चाहिए, तो आप आराम से ले सकते हैं, या फिर डायरेक्ट भी आप केला दूध खा सकती हैं।
अब किसको नहीं लेना चाहिए? अगर किसी को केला या फिर दूध से एलर्जी है तो उनको नहीं लेना चाहिए, या फिर किसी को अस्थमा की प्रॉब्लम है तो उनको नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ऐसे में कफ बनने का खतरा रहता है। और बहुत से महिलाओं को ना बहुत जल्दी से सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम हो जाती है, तो उनको भी थोड़ा सा केला खाने से परहेज करना चाहिए, क्योंकि सर्दी जुकाम हो जाएगी तो आपको के बच्चे दोनों को परेशानी होगी। तो बस यही है, बाकी मैं आप लोगों से मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, नमस्ते।